जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सब लोग? देखिए आपको ये सीरीज कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में अभी तुरंत बताइए। और देखिए इस सीरीज में जो है सबसे खास बात यह कि कम समय में आपको बहुत सारे ज़्यादा क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं, जैसे कि 20 से 22, 23, 24 मिनट में जो है आपको कुल 100 प्रश्नों का रिवीजन हो रहा है। तो ऐसे धीरे धीरे करके आप जो है पूरे एक साल के प्रश्नों का रिवीजन कर लेंगे करंट अफेयर के, और आपको पता भी नहीं चलेगा। देखिए मेरा एक स्पेशलिटी होता है, मैं चाहता हूँ कि आपको बहुत कम से कम समय में बहुत सारे क्वेश्चन करा दूँ, और ऐसा मैं पिछले पाँच सालों से करा रहा हूँ। और आप जो है हमेशा कम्युनिटी टैब में देखते रहते हैं, बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट भी होते रहे हैं। तो आप जो है बने रहिए शुरू से लास्ट तक इस सीरीज़ में। और ये जो पार्ट ट्वेल्व है इसमें हम सौ प्रश्नों पे आप स्टार्ट करते हैं अपना जो है ये कारवां, ठीक है। देखिए बता दूं, जो लोग नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगा। और देखिए जो आपके हज समिति के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं, इनका नाम है ए पी अब्दुल्ला कुट्टी। और champions of the earth life time achievement award 2021 जो है दिया गया था सर डेविड एटनबरो को। देखिए सभी प्रश्न बहुत ही खास हैं। और देखिए हम विश्व प्रतिरक्षा टीकाकरण सप्ताह हर साल 24 अप्रैल से 30 अप्रैल तक मनाते हैं, जिसको अंग्रेजी में वर्ल्ड इम्यूनाइजेशन वीक भी कहा जाता है। तो ये 24 से 30 अप्रैल तक हर साल मनाया जाता है। और देखिए अब सबसे खास प्रश्न पे मैं जो है आपको जो है थोड़ा सा हाईलाइट करना चाहूँगा कि जो आपका 2022 का Laureus sport man of the year है, ये अवार्ड जो है मैक्स वर्स्टप्पन को मिला, जो कि एक फार्मूला वन रेसर है। और देखिए Laureus sport man of the year ये मेल का अवार्ड था। महिलाओं की श्रेणी में जो Laureus sport man of the year का पुरस्कार है, ये जो है जमैका की एक ओलंपिक स्प्रिंटर है जिनका नाम है एलेन थॉमसन हेरा। तो इनको Laureus sport woman of the year का जो है अवार्ड दिया गया। तो देखिए बस ये दोनों याद रखिएगा, स्पोर्ट मैन और स्पोर्ट वुमेन किसको चुना गया। तो स्पोर्ट मैन मैक्स वर्स्टप्पन को और स्पोर्ट वुमेन चुना गया था थॉमसन हेरा को, ठीक है। इनका पूरा नाम है एलेन थॉमसन हेरा। यहाँ पे देखिए लॉरियस की विभिन्न श्रेणियों के अवार्ड है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए और इसको नोट कर लीजिएगा। खैर ये पूछे नहीं जाएंगे, मेन दो ही है, ठीक है। और देखिए जो आपका चीन है, चीन में बर्ड फ्लू के H three N eight strain के साथ पहला मानव संक्रमण जो है 2022 में दर्ज किया गया था। देखिए जितने भी वायरस हैं पता नहीं क्यों चीन में ही पैदा हो रहे हैं, अत्याचार करते हैं चीन वाले, वो बहुत सारे जानवरों को जो है भून के जिंदा जो है उनको खा लेते हैं, कच्चा चबा जाते हैं, ठीक है। आपने देखा भी होगा बहुत सारे वीडियो में। देखिए केंद्र सरकार ने जो है मार्च 2024 तक प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रों की संख्या को बढ़ाकर दस हज़ार करने का लक्ष्य रखा था 2022 में। और देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है गुजरात राज्य के दौरे के समय दूधवाणी नाम के एक सामुदायिक रेडियो स्टेशन का जो है 2022 में उद्घाटन किया था। और देखिए चीन और सोलोमन द्वीप, ये दो देश जो हैं, इन दोनों के बीच में एक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर 2022 में हुआ था। और देखिए जम्मू कश्मीर का एक गांव है जिसका नाम है पल्ली ग्राम, ये भारत का जो है पहला कार्बन न्यूट्रल ग्राम पंचायत बन गया है। और देखिए नैसकॉम ने जो है कृष्णन रामानुजम को 2022-23 के लिए चेयरमैन नियुक्त किया था।
और देखिए, साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल 2022 को लगा था। और देखिए, जो आपका रूस है ये संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय से हट गया है। देखिए, आपने देखा होगा रूस और यूक्रेन का जो युद्ध चल रहा है उसमें क्या हुआ कि रूस को टारगेट किया जा रहा था, बहुत सारे संस्थाओं से रूस को बाहर कर दिया गया। तो इसी प्रकार रूस जो है ये संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय से हट गया था 2022 में। और देखिए, भारतीय महिला हॉकी टीम की जो पूर्व कप्तान थी जिनका नाम था एलवेरा ब्रिटो, इनका बेंगलुरु में इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया था। और देखिए, जो आपका रूस है, रूस ने पोलैंड और बुल्गारिया को रूबल में भुगतान करने की विफलता के कारण गैस की आपूर्ति रोक दी। देखिए, रूबल जो है ये रूस की करेंसी है, तो रूस चाहता है कि भाई तुम हमसे जो माल खरीद रहे हो उसको हमको रूबल में भुगतान करो, ठीक है, ताकि हमको उसको एक्सचेंज वगैरह न करना पड़े। वैसे भी हम बहुत परेशान हैं, ठीक है, क्योंकि जो रूस और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है तो उसमें बहुत सारे देशों ने वो रूस को बहिष्कृत कर दिया था, ठीक है। और देखिए, केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना को मार्च 2022 से बढ़ाकर दिसंबर 2024 तक जारी रखने की मंजूरी दी थी। और देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के लिए टोटल 820 करोड़ रुपए के अतिरिक्त वित्तीय समर्थन को मंजूरी दी थी। और देखिए, केंद्रीय कैबिनेट ने नक्सल क्षेत्रों में 2G mobile साइटों को 4G में अपग्रेड करने के लिए टोटल दो हज़ार चार सौ छब्बीस दशमलव तीन नौ करोड़ रुपए की मंजूरी दी थी। इसका आवंटन किया था 2022 में। और देखिए, 27 अप्रैल को हम विश्व स्टेशनरी दिवस 2022 मनाया गया, मतलब पूरी दुनिया में, यानी कि विश्व स्टेशनरी दिवस 2022 को हमने 27 अप्रैल को सेलिब्रेट किया था। और देखिए, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में भारत ने कुल 17 पदक जीते थे, ठीक है। और देखिए, सबसे अधिक पदक जापान ने जीते थे एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में, और जापान ने कुल 21 पदक जीते, ईरान ने कुल 15 और कजाकिस्तान ने 21, भारत ने कुल जो है 17 पदक जीते थे एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में। और देखिए, झारखंड का एक जिला है जामताड़ा, तो झारखंड का जो जामताड़ा जिला है ये देश का पहला जिला बन गया है जिसके हर गांव में पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी है। तो बहुत अच्छी बात है और ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि अब तक बहुत सारे एग्जाम में पूछा भी गया था पिछले साल। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस को हम 29 अप्रैल को मनाते हैं। और देखिए, एक व्यक्ति हैं विजय सांपला, इनको दूसरी बार राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि national commission for schedule caste का अध्यक्ष अपॉइंट किया गया था 2022 में। और देखिए, दुनिया की एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी है एल एंड टी यानी कि लार्सन एंड टुब्रो। इसने हरित हाइड्रोजन प्रौद्योगिकी विकसित करने के लिए आई I T Bombay के साथ 2022 में एक समझौता किया था। और देखिए, not just a night watchman my innings in the BCCI नामक पुस्तक को विनोद राय ने लिखा है। और देखिए, अमित शाह अनी भाजपची वच्चल इस पुस्तक को लिखा है डॉक्टर अनिर्बान गांगुली और शिवानंद द्विवेदी ने मिलकर।
और देखिए, दीपिका पादुकोण को पचहत्तरवें कान फ़िल्म फेस्टिवल में जूरी सदस्य के रूप में चुना गया था। और देखिए 2022 में future general India life insurance का एमडी और सीईओ बनाया गया था ब्रूस डी ब्रोइज को। और देखिए अभी हाल ही में 2022 में जो है नई दिल्ली में इंडियन एयरफोर्स ने राष्ट्रीय स्तर की राष्ट्रीय सेमिनार, जिसका नाम था लोजीशेम वायु 2022, ठीक है, तो इसका आयोजन किया था। और देखिए दुनिया के सबसे बड़े साइबर अभ्यास की मेजबानी जो है किसने की थी? एस्टोनिया ने। और देखिए आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ा जिले में चिनाब नदी पर चार पाँच सौ चालीस मेगावाट की क्वार जल विद्युत परियोजना को मंजूरी दे दी थी। याद रखिएगा, क्वार जल विद्युत परियोजना जो है ये चिनाब नदी पे बनाई गई है। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर राज्य में। ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, कौन सी परियोजना किस राज्य में किस नदी पर बन रही है, ठीक है, और कितने मेगावाट की है? 540, ठीक है। और देखिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा जारी वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक के नवीनतम संस्करण में वित्त वर्ष 2022-23 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि से संबंधित अपने पूर्वानुमान को घटाकर जो है आठ दशमलव दो प्रतिशत कर दिया गया, ठीक है। देखिए हाल ही में चारुदत्त मिश्रा को विटली गोल्ड अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। देखिए आपको बता दूं जो आपकी चारुदत्त मिश्रा हैं, ठीक है, ये मैसूरू स्थित नेचर कंजर्वेशन फाउंडेशन के सह संस्थापक और स्नो लेपर्ड ट्रस्ट की जो है ये कार्यकारी निदेशक हैं। और जो आपकी चारुदत्त मिश्रा इनको लंदन की रॉयल जियोग्राफिक सोसाइटी में ये पुरस्कार प्रदान किया गया। और देखिए अभी हाल ही में रजनीश कुमार को जो है ऑनलाइन लेंडिंग प्लेटफॉर्म इंडी इंडिफी टेक्नोलॉजीज का सलाहकार नियुक्त किया गया था। देखिए रजनीश कुमार वही हैं जो एसबीआई वाले थे, ठीक है। और देखिए माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम एप्लीकेशन विकसित करने वाला भारत का पहला राज्य महाराष्ट्र बन गया है। और अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस को हम 30 अप्रैल को मनाते हैं। 2022 के लिए इसका विषय था अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस 2022 की थीम थी a call for global peace and unity. और देखिए जो आपका अमेरिका है इसने अपनी बौद्धिक संपदा संरक्षण प्राथमिकता निगरानी सूची में भारत, रूस और चीन को सूचीबद्ध किया था 2022 में। देखिए संयुक्त राज्य व्यापार प्रतिनिधि यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव की अन्य देशों की सूची में अर्जेंटीना, चिली, इंडोनेशिया और वेनेजुएला भी शामिल हैं। और देखिए सलीम घोष का निधन हो गया था 2022 में, ठीक है। सलीम घोष कौन थे? फिल्म और टीवी अभिनेता। देखिए सलीम घोष को आपने बहुत सारे फिल्मों में देखा भी होगा, बहुत अच्छे अभिनेता थे ये। और देखिए जो आपके आपका अटल सुरंग है, ठीक है, जिसको अटल टनल भी कहा जाता है, इसको बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का पुरस्कार मिला था 2022 में। और विश्व पशु चिकित्सा दिवस को हम अप्रैल महीने के आखिरी शनिवार को मनाते हैं। और 30 अप्रैल 2022 को जो है अप्रैल महीने का आखिरी शनिवार पड़ा था, तो 30 अप्रैल को हमने विश्व पशु चिकित्सा दिवस मनाया था 2022 में। और इसकी थीम थी पशु चिकित्सा के लचीलापन को मजबूत करना।
और देखिए, स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन कंपनी इंडिगो एयरलाइंस बन गई है। और देखिए, हाल ही में अंशुल स्वामी को जो है शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के एम डी सी ई ओ के रूप में अपॉइंट किया गया है। और अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस, जिसको मजदूर दिवस भी कहते हैं, ये एक मई को मनाया जाता है। और देखिए, अभी हाल ही में भारत सरकार ने विश्व बैंक ने जो है भारत सरकार के मिशन कर्मयोगी का समर्थन करने के लिए कुल सैंतालीस मिलियन अमेरिकी डॉलर की परियोजनाओं को मंजूरी दी थी 2022 में। और देखिए, गूगल ने युवाओं और महिला उद्यमियों को डिजिटल अर्थव्यवस्था का लाभ पहुँचाने के लिए तेलंगाना राज्य सरकार के साथ एक समझौते ज्ञापन पर 2022 में हस्ताक्षर किया था। ऐसे प्रश्नों की एग्जाम में भरमार रहती है, तो इसको जरूर याद रखिएगा। देखिए, जो आपका बैंक ऑफ बड़ौदा है, इसने वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक नया feature Bob world gold launch किया था 2022 में। बॉब मतलब बी ओ बी मतलब बैंक ऑफ बड़ौदा। और देखिए, इंडिया फार्मा अवार्ड 2022 में सिप्ला लिमिटेड को Indian pharma leader of the year का पुरस्कार दिया गया था। इस अवार्ड के बारे में जरूर रखिएगा कि इंडिया फार्मा अवार्ड 2022 में सिप्ला लिमिटेड को India pharma leader of the year का पुरस्कार मिला था। और यहाँ पे बहुत सारे और भी पुरस्कार हैं जो इंडिया फार्मा अवार्ड 2022 में दिए गए थे, इसको नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और देखिए, स्पेशल थ्री जीरो वन रिपोर्ट जो हाल ही में खबरों में रही थी, ये जो है अमेरिका के द्वारा जारी की गई एक रिपोर्ट थी। और देखिए, एक संस्था है श्रम और रोजगार मंत्रालय, तो भारत का जो श्रम और रोजगार मंत्रालय है, इसने त्रैमासिक रोजगार सर्वेक्षण यानी कि क्वार्टरली एम्प्लॉयमेंट सर्वे जारी किया था 2022 में। और इसमें जो है इस सर्वेक्षण रिपोर्ट में बताया गया कि अक्टूबर से दिसंबर 2021 में नौ चयनित क्षेत्रों में 10 या अधिक श्रमिकों वाली फर्मों के फर्मों में जो है 4 लाख से अधिक नौकरियाँ पैदा हुई थी। और देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जो है लिथुआनिया में जो है एक नया भारतीय दूतावास खोलने का प्रस्ताव दिया था और उसको मंजूरी भी मिल गई थी 2022 में। तो लिथुआनिया में एक नया जो है भारतीय दूतावास खोला गया 2022 में। 30 अप्रैल को हम आयुष्मान भारत दिवस मनाते हैं। देखिए, आयुष्मान भारत योजना को अप्रैल 2018 में प्रधानमंत्री मोदी ने शुरू किया था। और विश्व टूना दिवस को हम 2 मई को मनाते हैं। टूना एक मछली होती है जो कि काफ़ी टेस्टी होती है। मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं तो वेजिटेरियन हूँ, ये बताते हैं जो खाते हैं इसको। और ये बहुत पौष्टिक होती है, इसका बहुत ही हाई लेवल पे डिमांड है। तो विश्व टूना दिवस 2 मई को मनाया जाता है। और 1 मई को गुजरात और महाराष्ट्र इन दोनों राज्यों का स्थापना दिवस मनाया जाता है। देखिए, 1 मई 1960 को बॉम्बे पुनर्गठन अधिनियम 1960 के द्वारा बॉम्बे के दूरभाषी राज्य द्विभाषी राज्य को दो अलग-अलग राज्यों में विभाजित कर दिया गया। ठीक है, तो जो गुजराती बोलते थे उनको गुजरात में भेज दिया गया और जो मराठी बोलते थे उनको महाराष्ट्र में जो है रहने दिया गया। तो इस प्रकार डिवाइड करके गुजरात और महाराष्ट्र दो राज्य बन गए। ठीक है, और देखिए एक मई को विश्व हास्य दिवस 2022 मनाया गया, क्योंकि प्रत्येक वर्ष मई महीने का जो पहला रविवार पड़ता है उस दिवस को हम विश्व हास्य दिवस मनाते हैं। तो एक मई को जो है पहला रविवार पड़ा था, इसलिए हमने एक मई को वर्ल्ड लाफ्टर डे मनाया। देखिए पीवी सिंधु जो कि एक बैडमिंटन प्लेयर हैं, इन्होंने एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता था 2022 में। और देखिए जो आपके नरेंद्र मोदी यानी कि भारत के पीएम हैं, इन्होंने सेमीकॉन इंडिया सम्मेलन 2022 की शुरुआत की थी। इस सम्मेलन का उद्देश्य दुनिया भर में सेमी कंडक्टर हब बनाने और चिप डिजाइन और विनिर्माण पारिस्थितिकी तंत्र को जो है विकसित करने की देश की आकांक्षा के लिए एक स्प्रिंग बोर्ड के रूप में काम करना था। और देखिए जो ब्राज़ील देश है, तो ब्राज़ील के लैंडस्केप गार्डन सीटीओ बर्ल मार्क्स को जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल का दर्जा मिला। ये कुछ इस प्रकार से दिखता है। देखिए इस गार्डन में कुल 3500 से अधिक पौधों की प्रजातियां हैं जो कि मूलतः रियो की प्रजातियां हैं। और देखिए हाल ही में इमैनुअल मैक्रोन को दोबारा फ्रांस का राष्ट्रपति चुना गया। देखिए महाराष्ट्र राज्य में जीन बैंक परियोजना शुरू की गई थी। ये परियोजना काफ़ी चर्चा में थी, याद रखिएगा जीन बैंक परियोजना महाराष्ट्र की सरकार ने शुरू किया था। और देखिए अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क पर लाइव होने वाला पहला सार्वजनिक बैंक जो है यूनियन बैंक है। और देखिए जो भारत का रेल मंत्रालय है, इसने रेलवे दूरसंचार को अपग्रेड करने के लिए सी डॉट के साथ समझौता किया था। सी डॉट मतलब centre for development of telematics. और देखिए तीन मई को हम विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। और देखिए भारतीय, ये एक भारतीय बैंक है ICICI bank, ठीक है। इसने micro small and medium enterprises के लिए open for all digital ecosystem launch किया था 2022 में। और देखिए जो भारत का केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय है, इसने राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा यानी कि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क के लिए मैंडेट डॉक्यूमेंट लॉन्च किया था 2022 में। और देखिए जो आपकी स्वच्छ भारत मिशन शहरी टू पॉइंट जीरो परियोजना है, इसके तहत कचरा मुक्त शहरों के लिए राष्ट्रीय व्यवहार परिवर्तन संचार ढांचा शुरू किया गया था 2022 में। दो मई को हम अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस मनाते हैं। देखिए एक खास बात और है, हर साल अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस को हम वर्ष में दो बार मनाते हैं। पहली बार 26 सितंबर को और दूसरी बार 2 मई को, ठीक है, याद रखिएगा। मतलब पहला दूसरा क्या मतलब पहले तो मई ही पड़ता है फिर सितंबर आता है, तो 2 मई को और 26 सितंबर को इन दोनों तिथियों को हम मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस यानी कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमी डे। और देखिए 22 अप्रैल 2022 को समाप्त हुए सप्ताह के दौरान जो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार है ये तीन दशमलव दो सात बिलियन डॉलर की कमी के साथ कुल छः सौ दशमलव चार दो अरब डॉलर हो गया। और देखिए मातृ दिवस 2022 8 मई को मनाया गया और अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस को हम 4 मई को मनाते हैं।
और देखिए जो आपका राजस्थान राज्य है, इसके मियाँ का बड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर हाल्ट कर दिया गया था 2022 में। और देखिए संतोष ट्रॉफी 2022 को केरला ने जीता था। देखिए केरल ने पेनाल्टी शूट आउट में पश्चिम बंगाल को पाँच चार से हराकर संतोष ट्रॉफी 2022 का खिताब जीता था। और देखिए 2022 में जो है हरियाणा की सरकार ने घोषणा की थी कि नीरज चोपड़ा जो कि ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीते थे जेवलिन थ्रो में, तो इनके होम सिटी में जो है एक स्टेडियम बनाया जाएगा, ठीक है। और देखिए जो आपके नीतीश कुमार हैं जो कि बिहार के मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने बिहार के पूर्णिया जिले में देश के पहले अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किया था। और देखिए पैंतीसवां स्पेनिश लीग रियल मैड्रिड ने जो है एस्पेनियोल को चार शून्य से हराकर जीता था। और देखिए छत्तीसगढ़ राज्य के जो मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, ठीक है, तो इन्होंने मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की थी 2022 में। देखिए अप्रैल 2022 में भारत का जीएसटी संग्रह एक दशमलव छः चार छः आठ लाख करोड़ रुपए था। और देखिए यहाँ पे हर महीने का है, ठीक है, 2021 नवंबर से स्टार्ट है और मार्च 2022 तक का आंकड़ा है। इसको आप नोट कर लीजिएगा किस महीने में भारत का जीएसटी संग्रह कितना था, ठीक है। देखिए आरबीआई के अनुसार कोविड महामारी से उबरने में टोटल तेरह साल लगेंगे। और जियो सावन के नए chief executive officer Sahas Malhotra बनाए गए थे। और विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस को हम पाँच मई को मनाते हैं। देखिए जो आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 था, इसमें भारत को 150वें स्थान पर रखा गया था, नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है, देखिए इसमें पहले स्थान पर नॉर्वे, दूसरी पे डेनमार्क, स्वीडन तीसरे स्थान पे, एस्टोनिया चौथे, फिनलैंड पांचवें स्थान पर रहा था। जबकि देखिए जो आपका उत्तर कोरिया है, ये 180 देशों की सूची में सबसे आखिरी स्थान पर, यानी कि 180वें स्थान पर रहा था, ठीक है। और देखिए Times Higher Education Impact Ranking 2022 में भारत चौथे स्थान पर था। और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 जो है, इसको जैन यूनिवर्सिटी ने जीता था। देखिए जो आपका Jain deemed to be university है, इसने 20 स्वर्ण पदक, सात रजत और पाँच कांस्य पदक के साथ जो है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 का दूसरा संस्करण जीता था। और इस सूची में दूसरे स्थान पर एलपीयू रही, यानी कि लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी रही। इसने कुल सत्रह स्वर्ण के साथ जो है दूसरा स्थान हासिल किया। और पंजाब विश्वविद्यालय जो आपका, इसने पंद्रह स्वर्ण पदक जीते थे और ये तीसरे स्थान पर रही थी खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2021 में। और देखिए 2022 में होने वाला जो कांस फिल्म फेस्टिवल था, इसमें जो है भारत को कंट्री ऑफ द ऑनर के तौर पर चुना गया था। यानी कि हम सरल शब्दों में ऐसे रट सकते हैं कि भारत जो है ये 2022 के कांस फिल्म फेस्टिवल में कंट्री ऑफ द कंट्री ऑफ ऑनर के तौर पर चुना गया था। देखिए, विश्व अस्थमा दिवस को हम मई महीने के पहले मंगलवार को मनाते हैं और 2022 में विश्व अस्थमा दिवस जो है ये तीन महीने तीन मई 2022 को मनाया गया था। 2022 के लिए इसकी थीम थी closing gaps in asthma care. और देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक ने 4 मई को रेपो रेट 0.40 परसेंट बढ़ाकर टोटल चार दशमलव चार शून्य परसेंट कर दिया था। और देखिए, ये पुराना रेपो रेट है, इसको याद मत रखिए, बस मैंने आपकी जानकारी के लिए बता दिया है, क्योंकि अभी आगे जो हमारा वीडियो का क्रम चलेगा तो इसमें जो हम नवंबर महीने के क्वेश्चन को रिवाइज करेंगे और दिसंबर के, तो उसमें नया वाला जो मैं आपको रेपो रेट बताऊंगा वो याद रखिएगा। लेकिन कभी-कभी पुराना भी पूछ लेता है तो उसको नोट कर सकते हैं आप कि चार मई को जो रेपो रेट था वो कितना था, Four point four zero percent, ठीक है। और देखिए, हर्षदा शरद गरुण यूनान के हेराक्लियोन में आयोजित I W F junior विश्व चैंपियनशिप में जो है स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारोत्तोलक बन गई थी 2022 में। और देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जर्मनी के चांसलर ओलाफ शोल्ज ने हरित एवं सतत विकास साझेदारी की स्थापना के लिए संयुक्त घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए थे 2022 में। देखिए, इस साझेदारी के तहत जर्मनी ने भारत में जलवायु परिवर्तन से संबंधित परियोजनाओं में 10 बिलियन यूरो के निवेश की अग्रिम प्रतिबद्धता जताई थी। और देखिए, अंतर्राष्ट्रीय आहार निषेध दिवस को हम आ, हमने 6 मई को सेलिब्रेट किया था 2022 में, ठीक है। और देखिए, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस यानी कि वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे को हमने जो है 5 मई को सेलिब्रेट किया था, जिसका थीम था स्वास्थ्य देखभाल, गुणवत्ता और सुरक्षा, जलवायु या संस्कृति। और देखिए, इसके लिए एक नारा दिया गया था, सुरक्षा के लिए एकजुट हों और अपने हाथों को साफ करें। और देखिए, ओडिशा राज्य सरकार ने भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वेधशाला बनाने की घोषणा की थी 2022 में। और देखिए, हैदराबाद में एक flow chemistry technology hub launch किया गया था 2022 में। और देखिए, टी ट्वेंटी क्रिकेट में सर्वाधिक अर्धशतक जड़ने वाले खिलाड़ी डेविड वार्नर बन गए थे। डेविड वार्नर ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं और इनके नाम से अब जो है टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा अर्धशतक यानी कि नवासी अर्धशतक उस समय हो गए थे, कब, मई महीने में, ठीक है। और देखिए, दूसरे स्थान पर उस समय क्रिस गेल थे अट्ठासी अर्धशतक के साथ और विराट कोहली छिहत्तर के साथ तीसरे स्थान पर थे। और ICC T twenty international ranking में जो है भारत पहले नंबर पर था। देखिए, भारत टी ट्वेंटी में नंबर वन एक स्थान पर बना हुआ है, दूसरे नंबर पर इंग्लैंड है, ठीक है। ये आंकड़ा कब का है, ये मई 2022 का है। और देखिए, संगीता सिंह को जो है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के चेयरपर्सन का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया था मई 2022 में और इन्होंने जेबी महापात्रा का स्थान लिया था उस समय।
और देखिए, इसरो ने दिसंबर 2024 तक शुक्र मिशन की योजना बनाई है। और टाटा आईपीएल फाइनल 2022 की मेजबानी नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जो है की गई, ठीक है। यानी कि जो आपका टाटा आईपीएल 2022 का फाइनल मैच था, ये नरेंद्र मोदी स्टेडियम में किया गया था, जिसको पहले मोटेरा स्टेडियम के नाम से जाना जाता था। और देखिए, भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी डेनमार्क के द्वारा की गई थी, ठीक है। और विश्व एथलेटिक्स दिवस को हम सात मई को मनाते हैं। और विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से सिंथिया रोसेन जवे को चुना सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 किसको दिया गया? सिंथिया रोसेन जवे को। और देखिए, हमारा आखिरी प्रश्न है इस वीडियो का कि टोक्यो ओलंपिक डिस्कस थ्रोवर को जो है, मतलब किस टोक्यो ओलंपिक डिस्कस थ्रोवर को अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया गया? तो देखिए, कमलप्रीत कौर को जो है अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया गया था 2022 में। तो अगले वीडियो में जो है हम पार्ट तेरह में जो है जो आपका प्रश्न संख्या 1201 होगा, जिससे हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए हम स्टॉप करते हैं, धन्यवाद।